नमस्कार दोस्तो लेटिस्ट अपडेट्स एंड रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब कीजिए एकलवी स्टूडियोज को और बेल आइकन बजाना ना भूले हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एकलवी स्टूडियोज तो आज हम बाते करेंगे खत्रो के खिलाड़ी नाइन के बारे में जैसे कि हमने पहले वीडियो में अपडेट कर दिया है Elimination का अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जाके वो वीडियो देखे जिसे आपको पता चलिगा कि कौन दो सदर से Eliminate हो चुके है दूसरी बात अगर आप हमारे वीडियो में पहली बार आ रहे है और अगर अगर आपके सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे वीडियो को ज़रूर सबस्क्राइब करें हमारे चानल को ज़रूर सबस्क्राइब करें Hit the like button अगर आपको खतरो के खिलारी नाइन में उनको एक Injury हो गई है और उनने Injury हुई है एक सापने उन्हे काट लिया है वह साप है पाइथन दरज्सक्रण ये बात ही हो रही थी कि जो साप थी वह भारती को काटने जा रहे थी वकास गुपता आइसनिक उन्हें बचाने के चलते हैं उनको साब काट लिया है जिसके कारण वो injured हो गए है दूसरी बात जो सामने आ रही है वो है अधिते नरायन की अधिते नरायन जिसको आप जानते है उधित नरायन के बेटे जो कि बहुत मशूर सिंगर है और अधिते नरायन भी बहुत अच्छे चाइल्ड आर्टिस थे प्लस सिंगर थे उनको भी इंजरी हो गई है एंड उनके आखों में चूट आ गई है तो इसके लिए उनके डॉक्टर्स जो वहाँ पे है उन्होंने ये सजेस्ट किया है कि आप एक वीक का रेस्ट करे ये सारे घटनाओं को देखते हुए रोहिच शेटी बहुत ही गुस्से हो गए है क्योंकि उन्हें अच्छा नहीं लग रहा है कि सेट में उनके कंटस्टेंट इस तरह से इंजर्ड होते जा रहे है तो आपको क्या लगता है कि क्या प्रिवेंशन इस बार बहुत ही वीक हो रहा है अगर आपको आपको ऐसा लगता है तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें हो सकता है कि एपिसोड देखने के बाद जरूर आपको ये अंदाजा मिल जाएगा बट आप फिर भी कमेंट करते रहें और हमसे जोड़े रहने के लिए आप हमें फिर से सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने नहीं किया तो तो थाइक फॉड़े लिए सब्सक्राइब